हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Chaliye Jante hai india में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। और अगर हम बात करें जीवन सरल पॉलिसी की तो कई सारे क्वेश्चंस आते हैं आप लोगों के कि मैंने ये पॉलिसी ले रखी है और मेरे को इतने साल में कितना रिटर्न मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर आपकी एज 45 से 50 साल के बीच में रही है पॉलिसी खरीदते समय तो आप ये जान लीजिए कि 10 साल के बाद आपको जो रिटर्न मिलेगा वो लगभग आपके जमा हुए रकम के आसपास ही मिलेगा, आपको कोई खास प्रॉफिट होने वाला नहीं है। लेकिन अगर आपकी उम्र 18 साल से लेकर के 35, 40 या 45 के अंदर रही है जब भी आपने पॉलिसी को ख़रीदा है तो डेफिनेटली आपको एक प्रॉफिट के साथ रकम मिलेगी दोस्तों, लेकिन इतनी नहीं मिलेगी कि जो आपको एक चार्ट दिखाया गया था एलआईसी बेचते समय उतना रकम तो नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ 6% का जो रिटर्न है वो आपको ज़रूर दिया जाएगा एलआईसी की तरफ से। लेकिन वो भी डिपेंड करेगा कि आपकी एज क्या फैक्टर है, यानी एज अगर आपकी ज़्यादा है तो आपको रिटर्न कम मिलेगा और अगर आपकी एज कम रही है पॉलिसी लेते समय तो आपको रिटर्न एक अच्छी मिलेगी। दोस्तों 10 साल में क्या मिलेगा और 11 साल पे क्या मिलेगा या फिर 12 साल पे क्या मिलेगा, ये जानने के लिए आपको दोस्तों अपने नज़दीकी एलआईसी ऑफिस में सरेंडर वैल्यू को निकालना होगा। आप अगर 10 साल के रिटर्न देखना चाहते हैं तो अपनी पॉलिसी पे दिए हुए डेट ऑफ कमिटमेंट को 10 साल पूरा होने के बाद यानी उसी मंथ देखना है, उससे पहले नहीं देखना है। अगर आप एक दिन भी पहले देखेंगे तो आपको डेफिनेटली कम ही दिखाई देगा। मान लीजिए अगर आपने 1 जनवरी 2010 में पॉलिसी को खरीदा है तो आपको 1 जनवरी 2020 में आपके 10 साल पूरे हो रहे हैं, उसके बाद ही आप इस पॉलिसी को सरेंडर करें और उसी डेट के बाद ही आप देखने या सरेंडर वैल्यू निकलवाने जाएंगे, तभी आपको उसमें लॉयल्टी एडिशन जुड़ा हुआ मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। अगर आपने 10 साल पूरे कंटिन्यू कर रखी है प्रीमियम तो ही उसमें लॉयल्टी एडिशन जुड़ा हुआ मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। मान लीजिए आपने अगर एक महीने की किस्त भी छोड़ रखी है, यानी 9 साल 11 महीने आपने प्रीमियम भरा है और आप 12 साल के बाद उसको देखने जा रहे हैं तो भी उसमें लॉयल्टी एडिशन आपको जुड़ा हुआ नहीं मिलेगा। दोस्तों आपको इसके लिए 10 साल पूरा पूरा पॉलिसी को भरना होगा, उसके बाद ही लॉयल्टी एडिशन आपको जुड़ा हुआ मिलेगा। तो दोस्तों ये ध्यान रखिए, जब भी आप लॉयल्टी एडिशन चेक करने एलआईसी ऑफिस में जाएं तो 10 साल आपकी पूरी पूरी किस्त जमा होनी चाहिए और 10 साल कंप्लीट होंगे तभी वो आपको प्रॉफिट के साथ वहाँ पर दिखेगा। और वैल्यू की बात करें तो 10 साल पे आपको कितना मिल रहा है, 11 पे कितना मिल रहा है, वो एक साल पूरा भरने के बाद यानी 11 साल का कंप्लीट करने के बाद एनालिसिस करिए कि आपको आपने जो रकम इस साल भरी है उसमें कितना प्रॉफिट आपको ऐड हो रहा है। तो इसी तरीके से आगे भी ऐड होता रहेगा। और अगर आप कंटिन्यू करना चाहते हैं पॉलिसी तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं, वरना आप कभी भी पॉलिसी को सरेंडर कर सकते हैं। 10 साल के बाद आपको प्रॉफिट ही मिलेगा, चाहे वो थोड़ा हो या ज़्यादा। प्रॉफिट आपको एज के अकॉर्डिंग ही मिलेगा। 50 से ऊपर वालों को प्रॉफिट नहीं होना इस पॉलिसी में। तो अगर आपने ले रखी है तो एक रिस्क कवर के साथ इस पॉलिसी को लेकर के चल सकते हैं, अदरवाइज आप पॉलिसी को सरेंडर भी कर सकते हैं। ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।